Ayodhya में भगवान राम के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को लेकर पूरे देश में उत्साह देखा जा सकता है और इसी कड़ी में भजन गायक स्वस्ति मेहुल भी अपने भजन राम आए हैं को लेकर चर्चाओं में है। PM Modi ने भी इस भजन को अपने ट्विटर पर शेयर किया है। NDTV ने स्वस्ति मेहुल से खास बातचीत की। आपको बता दें, 22 तारीख को Ayodhya में प्रभु श्री राम के मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पहुंचेंगे और उससे पहले जो ये भजन है, जिसे खुद प्रधानमंत्री ने अपने official social media site Twitter account पर शेयर किया है एक्स पर, उसकी लोग काफी तारीफें कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर यह वीडियो काफी ज्यादा वायरल हो रहा है।
मैं हूं सुमित, NDTV में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम जानते हैं कि भजन राम आए हैं सोशल मीडिया पर काफी फेमस हुआ है और इस भजन की गायक स्वस्ति मेहुल आज हमारे साथ में हैं। चलिए हम आपको उनसे मिलवाते हैं। स्वस्ति, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much. जय श्री राम।
जय श्री राम। जैसा कि हम जानते हैं कि आपका ये जो भजन है वो माननीय प्रधानमंत्री जी ने अपने ट्विटर पर शेयर किया है, कितनी खुशी की बात है आपके लिए, क्या बोलना चाहेंगे इस बारे में आप?
मैं बहुत बहुत खुश हूँ, बहुत भावुक हूँ जब हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी आपके लिए इतने अच्छे शब्द लिखते हैं। उन्होंने ट्वीट में क्या लिखा था कि आंखों को आंसुओं से और मन को भावों से भर देने वाला ये गीत। तो जब मैंने पढ़ा, मैं सोकर उठी ही थी, तो it was my moment.
ऐसा हुआ कि आप, अ, प्रधानमंत्री जी की बात सुनकर आप इमोशनल हो गई हो, ऐसा कुछ मोमेंट हुआ आपके साथ?
Absolutely. हाँ हाँ, ऑब्वियसली।
क्योंकि ये ये सौभाग्य हर किसी को नहीं मिलता।
जी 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 जी, ये शब्द, शब्द बहुत महत्वपूर्ण है I guess. मेरे को ऐसा लगता है जो उन्होंने लिखा है कि मैंने जिन भावों से वो उस भजन को बनाया था, उस भजन को लिखा था, उन भावों से शायद वो उन तक पहुंच गया, इसलिए उन्होंने ये लिखा। सो I am very grateful.
क्या आपने सोचा था कि आपका ये भजन इतना बड़ा हिट होगा, घर घर में आपका ये भजन सुना जाएगा और प्रधानमंत्री इस आपके, अ, भजन को, अ, ट्वीट करेंगे, पसंद करेंगे?
सोचा नहीं था, बट हाँ, मैंने बहुत आस से, बहुत मेहनत से बनाया था और मैं खुश हूँ कि लोग इसे पसंद कर रहे हैं। बहुत प्यार मिल रहा है लोगों का। जी
जी, आप आपका जो भजन है राम आए, उसकी आप चार लाइन है हमारे व्यूअर्स के लिए और आपके चाहने वालों के लिए आप सुनाएं।
हाँ, तो मैं शुरू करती हूँ जो लाइंस मैंने लिखी हैं और जो मेरी पर्सनल फेवरेट हैं।
जी।
हम्म, धर्म सनातन ध्वज केसरिया, जय जयकार गूंज श्री राम की।
घर घर दीप जले स्वागत में, आए देखो श्री राम जानकी। ईट ईट जोड़ हमने मंदिर बनाया, घर घर अयोध्या का आज जगमगाया। मैं तो रुचि रुचि पलना झुलाऊं कि द्वार मेरे राम आए। मैंने भावों से प्रभु को बुलाया कि द्वार मेरे राम आए।
बहुत खूब। कोई कोई दूसरा भजन जो आपका चहेता हो या?
एक और जी, उसकी भी एक लाइन जो है, हम्म, काट विकट वनवास की बेला, बढ़े अयोध्या की ओर कदम, घर घर दीप जले स्वागत में, देखो आए सिया राम लखन, देखो आए सिया राम लखन। एक नजर कृपा की करना, खड़ी तुम्हारी राह में, हम ही सबरी हम ही केवट, तुम दर्शन की चाह में, बस तुम दर्शन की चाह में। मेरे Ram Ayenge, माँ सीता संग आएंगे, भ्राता लक्ष्मण और भक्त हनुमान आएंगे।
स्वास्ति, बहुत खूब, बहुत खूब। जैसा कि हम जानते हैं कि अ, अयोध्या में ram mandir प्राण प्रतिष्ठा अ, होने जा रहा है, तो क्या आपका क्या प्लान है कि आप हमको आने वाले समय में, क्या दिनों में अयोध्या में अ, नजर आने वाली हैं?
मैं कोशिश करूंगी, वैसे तो मेरा शो है, पर मैं कोशिश करूंगी by the end of month या नेक्स्ट मंथ तक मैं जरूर अयोध्या जाऊं और वहां उस दृश्य के सामने, प्रभु के सामने अपना भजन गा कर आऊं। बहुत एक्साइटेड हूँ।
जी, जैसा कि अ, सोशल मीडिया पर अ, आपका ये गाना फेमस हुआ, फिर अ, माननीय प्रधानमंत्री जी ने जी ने भी आपका ये अ, भजन ये शेयर किया, तो अ, लोगों के कैसे क्या रिस्पॉन्स आ रहे हैं आपके अ, अ, फैमिली फ्रेंड्स या तो आपके अ, पर अ, जो फैमिली मेंबर्स हैं उनके, उसके बारे में आप हमें बताएं।
बहुत प्यार मिल रहा है लोगों का सब जगह, on all platforms, Instagram, YouTube, everywhere. सब लोग इतना प्यारा प्यारा लिख रहे हैं, तो thank you, thank you so much इतना प्यार देने के लिए, उन शब्दों के लिए। लोग मेरे भाव से जुड़ पाते हैं, तो एक कलाकार के लिए इससे बड़ी चीज कुछ नहीं हो सकती है।
बहुत खुश हूँ।
इससे पहले आप आयुष्मान खुराना की फिल्म बाला में एक गाना गा चुकी हैं, फिर आप फिल्मों के गाने छोड़कर भजन की तरफ आपका रुख, इसका कारण क्या?
ऐसा नहीं है कि मैं अभी भी फिल्म के गाने नहीं गाती हूँ, ये तो एक मेरा सौभाग्य था कि मेरा क्या योगदान हो सकता था इस भव्य मंदिर के निर्माण में। तो एक कलाकार का योगदान हो सकता है कि मैं अपनी कला के जरिए लोगों तक अपने शब्द, अपने भाव पहुंचा सकूं, इसलिए मैंने ये भजन बनाया। मैंने एक भजन और बनाया था एक महीने पहले, तो सिर्फ उसी के उपलक्ष्य में बनाया था। बाकी अभी भी मैं बॉलीवुड गाने गाती हूँ, मेरे और भी सारे गाने जो लोग पसंद करते हैं, जो मैं खुद लिखती हूँ।
जी, आपने जो एक महीने पहले जो भजन बनाया था उसकी अगर आप चार लाइनें सुना दें तो।
तो हाँ, तो वो, वो भी मेरा खुद का लिखा हुआ भजन है।
जी जी।
और मैं जितने भी भजन लिखती हूँ, मैं कोशिश करती हूँ कि मैं आ, जब कभी भी कोई उसे सुने तो उसे ये लगे कि ये उसके भाव हैं, ये उसके शब्द हैं। तो उन्हीं में से एक भजन है। हम्म, मैंने भावों से प्रभु को बुलाया कि द्वार मेरे राम आए, मैंने भावों से प्रभु को बुलाया कि द्वार मेरे राम आए, अंगना सजाऊं द्वार दीप जलाऊं, राहों में प्रभु की मैं पुष्प बिछाऊं, हुई धन्य धन्य आज मेरी कुटिया कि द्वार मेरे राम आए, मैंने भावों से प्रभु को बुलाया कि द्वार मेरे राम आए। इसे भी लोग बहुत प्यार दे रहे हैं।
स्वस्ति, बहुत खूब। मेरा आपसे एक आखिरी सवाल, अब भविष्य में आप अपना करियर कहाँ देख रहे हैं?
अब ये तो जर्नी है,
भजन गायकी में, भजन गायकी में और या तो बॉलीवुड फिल्म्स में, फिल्मों के गाने में?
ये जर्नी है, देखते हैं भगवान कहाँ तक लेके जाता है। और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ अपनी जर्नी के लिए। बस एक चीज मुझे पता है कि मुझे मेहनत नहीं छोड़नी है, बाकी सब भगवान के हाथ में, श्री कृष्ण के हाथ में, श्री राम के हाथ में। And it was lovely lovely talking to you. Thank you so much for having me. Thank you.
स्वस्ति, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you ji, thank you so much.
ये थी हमारे साथ भजन गायिका स्वस्ति मेहुल, जिन्होंने अपने गाने राम आए के बारे में हमसे खुलकर बात की।